आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें क्वेश्चन गिवन है, कार्बोक्सिलेट आयन किस प्रकार अनुनाद द्वारा स्थायित्व प्राप्त करता है, संरचनाओं द्वारा स्पष्ट करें। ठीक है, कार्बोक्सिलेट आयन क्या होता है? आर सी ओ ओ माइनस। ठीक है, ये होता है हमारा कार्बोक्सिलेट आयन। अब इसकी हमें संरचनाएँ बनानी है, तो इसकी संरचना कुछ इस प्रकार से बनेगी, आर सी ओ ओ। ठीक है, ऐसे कुछ स्ट्रक्चर इसका बनेगा और इसके पास ये इलेक्ट्रॉन्स होंगे यहाँ पे, और इस ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज भी होगा। ठीक है, इस पे माइनस चार्ज होगा और ये इलेक्ट्रॉन्स जो है इसमें डबल बॉन्ड शिफ्ट होगा और ये माइनस चार्ज जो है यहाँ शिफ्ट होगा, फिर ये करके इस वाले ऑक्सीजन पे भी आ जाएगा। तो इसकी संरचना कुछ इस प्रकार से भी हम बना सकते हैं, सी ओ, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाएगा अभी, ठीक है, और यहाँ पे भी डबल बॉन्ड आ जाएगा, नहीं यहाँ सिंगल बॉन्ड रहेगा और साथ ही में यहाँ पे एक माइनस चार्ज आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्या है, ये इसके अनुनादी संरचनाएँ हैं। ठीक है, और इसमें क्या होता है कि कार्बोक्सिलेट आयन में स्टेबिलिटी आ जाती है। कैसे? रेजोनेंस की सहायता से, जिसे हम अनुनाद बोलते हैं। ठीक है, कार्बोक्सिलेट आयन जो है ये हाइब्रिड है दो इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर का, जो कि हम यहाँ भी देख रहे हैं, इसका और इसका। ठीक है, इसमें क्या है, निगेटिव चार्ज जो होता है हमारा वो डीलोकलाइज होता है। पहले जैसे यहाँ पे था, ठीक है, अब ये डीलोकलाइज होकर के इस वाले ऑक्सीजन पे आ गया, देखा हमने, तो दोनों ही ऑक्सीजन एटम पे ये डीलोकलाइज होता है। और इससे क्या होता है कि इससे इस ऑक्सलेट आयन की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, स्टेबिलिटी इंक्रीज होती है। स्टेबिलिटी को ही हम क्या भी बोलते हैं, स्थायित्व। कैसे? निगेटिव चार्ज के डीलोकलाइजेशन से। ठीक है, सो थैंक यू.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।